नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों, अभी हमारा BSc FIRST YEAR का डिमाइवर्स थ्योरम और उसका एप्लीकेशन, दमाइवर प्रमेय और उसका अनुप्रयोग फिनिश होने के बाद कुछ दिन ब्रेक था और बहुत बच्चों ने हमको डिमांड किया था कि समूह सिद्धांत, ग्रुप थ्योरी है ना, थ्योरी मीन्स समझ रहे हो ना, थ्योरी ही है, ठीक है। तो इसको है ना पढ़ना है, कैसे बनता है इसका क्वेश्चन, इसके बारे में जानकारी लेना है। रुपेश साहू जी गुड इवनिंग। हाँ चलिए आज शुरुआत करते हैं ग्रुप थ्योरी की, ठीक है। और बढ़िया से देखिएगा, समझिएगा, मतलब ये थ्योरी ही है, ठीक है ना। आपको रूल और रेगुलेशन याद रखना है प्यारे बच्चों, ठीक है। और इसमें हम लोग ना थ्योरम भी बहुत सारा देखेंगे, ठीक है। एक एक पॉइंट आपको नोट करना है और डेफिनेशन मालूम है तभी थ्योरम बनेगा, ठीक है। तो ये बहुत बच्चे इसको कठिन समझते हैं, लेकिन कठिन है नहीं बच्चों, याद रखना, इजी है, सरल है। तो चलिए बिना देरी किए शुरुआत करते हैं, है ना। देखिए बच्चों, सबसे पहले मैं देख बताना चाहता हूं द्विचर संक्रिया के बारे में। द्विचर संक्रिया, बाइनरी ऑपरेशन क्या होता है? दो चरों के बीच बाइनरी ऑपरेशन, एक सेकंड बच्चों, द्विचर संक्रिया, बाइनरी ऑपरेशन मतलब समझिए दो चरों के बीच लगने वाला संक्रिया। और यह संक्रिया क्या क्या होते हैं, देखो स्टार से प्रदर्शित करते हैं द्विचर संक्रिया को, प्लस से प्रदर्शित करते हैं, इनटू से प्रदर्शित करते हैं। ये देखो ऐसा देंगे ना, ये द्विचर संक्रिया है, बाइनरी ऑपरेशन है। आप ओ कह दो, ओ आपके ऊपर है भाई, आपको तो नोटेशन लेना है, आप क्या कहना चाहते हो, ओ कह दो। कभी कभी ये देखो ऐसा वाला सिंबल देते हैं, कभी कभी आपको देते हैं ऐसा वाला सिंबल। ये होता है यूनियन, ये होता है इंटरसेक्शन, फिर है ना कंजक्शन, डिजक्शन। इस ढंग से ये जितने भी दिख रहे हैं ये सभी द्विचर संक्रिया है, ये सभी दो चरों के बीच लगने वाला संक्रिया है। हम इसी को क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, द्विचर संक्रिया। आज हम लोग ग्रुप थ्योरी, समूह सिद्धांत पढ़ने वाले हैं। तो आइए देखें कि समूह क्या है। मेन पॉइंट पे आते हैं, समूह की बात करते हैं बच्चों।
ग्रुप, बिल्कुल देखना, ध्यान से देखना। हम एक समुच्चय लेते हैं, मान लो जी, कैपिटल जी एक अरिक्त नॉन एम्प्टी सेट, अरिक्त उपसमु-, अरिक्त समुच्चय है, नॉन एम्प्टी सेट है, तथा जिस पर द्विचर संक्रिया, बाइनरी ऑपरेशन, द्विचर संक्रिया, चलो ओ दे दो, स्टार दे दो, आपके ऊपर है, जिस पर द्विचर संक्रिया, हम जनरल ले, ले रहे हैं तो प्लस और इंटू ना देना, ओ दे देना, ठीक है, जनरल ले रहे हैं, है ना। जिस पर द्विचर संक्रिया ओ परिभाषित है, ठीक है रुपेश साहू जी बिल्कुल ध्यान देना, परिभाषित है, तब हम इस संक्रिया को बीजी संरचना कैसे लिखेंगे, जी ओ। अब मैं पढ़ रहा हूं जी ओ, आप जो पढ़ना चाहें जी, और ये क्या है, बाइनरी ऑपरेशन है। अब आपको पढ़ना है, जो पढ़ना है पढ़ सकते हैं। हाँ हिमांशु नायक जी गुड इवनिंग, ठीक है। ये देखिए जी ओ, मान लो जी एक अरिक्त समुच्चय है तथा जिस पर द्विचर संक्रिया वो परिभाषित है, तब जी ओ एक समूह कहलाता है, जी ओ एक समूह कहलाता है, एक ग्रुप कहलाता है प्यारे बच्चों। कब कहलाता है? यदि निम्न अभिगृहित, निम्न एग्जाम का पालन करता है। यदि जी निम्न, यदि जी निम्न अभिगृहित, ये पहला जो डेफिनेशन है इसको अच्छे से रटना, अच्छे समझिएगा। निम्न अभिगृहित का क्या करता है? पालन करता है, या निम्न अभिगृहित को संतुष्ट करता है, सेटिस्फाइड करता है। अब देखिए सबसे पहला जीवन, इसको नाम दिया गया है जीवन। तो जीवन क्या है? इसको बोलते हैं संवरक गुणधर्म, संवरक अभिगृहित, संवरक एग्जाम, क्लोजर एग्जाम, संवरक अभिगृहित गुणधर्म, जो कहना चाहे प्यारे बच्चों कह सकते हैं। अब संवरक क्लोजर का मतलब आप जानते हो, हम क्या करेंगे, जी का कोई भी दो अवयव लेंगे, जी का कोई दो अवयव लेकर के यदि इन दोनों के बीच ऑपरेशन लगाया जाए और वापस हमको जी का ही अवयव मिले तो हम कहेंगे कि यह क्लोज्ड है, क्लोजर है, संवरक है। <coughs> क्या लेंगे देखो, मान लो ए बी बिलोंग्स टू कितना है, जी है, तब ए और यहां पर operation B belongs to G for every A B belongs to G. यदि ऐसा कंडीशन आया इस प्रकार, जीवन क्या है, क्लोजर है, जीवन संवरक है। प्यारे बच्चों क्या देखा आपने, ए और बी के बीच ऑपरेशन लगाया, यह ऑपरेशन प्लस भी हो सकता है, इंटू भी हो सकता है, याद रखिएगा। हमने यहां पर ओ इस टाइप से जो बाइनरी ऑपरेशन दिया है इसका यूज किया है, तो A O B belongs to G for every A B belongs to G, इस प्रकार जीवन संवरक है। अब आइए जी टू में, यह होता है साहचर्य अभिगृहित, साहचर्य गुणधर्म, एसोसिएटिव एग्जाम, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो कहना चाहें, साहचर्य अभिगृहित। अब देखिए जी टू आप नाम दे रहे हो तो जी टू बदलेगा नहीं, हमेशा जी टू यही रहेगा, याद रखना। रुपेश साहू जी, जी टू बदलेगा नहीं बेटा, जी टू आप सेट कर रहे हो तो जी टू हमेशा क्या रहेगा, साहचर्य रहेगा, क्लो, एसोसिएटिव रहेगा। अब चलो साहचर्य में देते हैं, मान लो जी के तीन अवयव <coughs> A B C belongs to G है, तब अच्छा साहचर्य के बारे में जानते हो, ब्रैकेट को चेंज करना, कोष्टक को बदलना, यही जानते हो ना। कैसा देंगे, A O B O C, A O B O C, देखो कोष्टक बदल गया बस, फॉर एवरी। अब मैं ओ पढ़ रहा हूं बच्चों, इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है आप देख लीजिए, अपने हिसाब से ले लीजिएगा। एक्चुअल इसको हम बाइनरी ऑपरेशन के नाम से जानते हैं, तो A binary operation, B binary operation, C कहने में बहुत टाइम लगता है, इसलिए हम दिमाग में रख लेंगे ओ ए ओ ब्रैकेट में बी ओ सी, बस इस ढंग से रखना है। अब यह स्टार ओ जो है, यहां पर स्टार भी यूज कर सकते हो, यह ओ जो है प्लस भी हो सकता है और इंटू भी हो सकता है। चलो जी थ्री देखिएगा, इसको कहते हैं तत्समक आइडेंटिटी एग्जाम, तत्समक अभिगृहित। यस, इसके लिए लेते हैं, ये देखिएगा, प्रत्येक ए बिलोंग्स टू जी, कहने का मतलब जी के अंदर प्रत्येक अवयव के लिए, प्रत्येक ए बिलोंग्स टू जी का मतलब जी के अंदर प्रत्येक अवयव के लिए, प्रत्येक ए बिलोंग्स टू जी के लिए अब इस यहां पर स्टार हो या ओ हो, यानी ये वाला बाइनरी ऑपरेशन हमेशा क्या लेते हैं, ई लेते हैं, तत्समक अवयव ई। ये देखो प्रत्येक ए बिलोंग्स टू जी के लिए एक तत्समक अवयव, एक तत्समक अवयव, बिल्कुल ऐसी सेट करना, ई बिलोंग्स टू जी का अस्तित्व इस प्रकार है कि ए ओ ई ई ओ ए, तत्समक अवयव को लगाओगे तो वापस वही अवयव मिलता है प्यारे बच्चों, याद रखना। ए बिलोंग्स टू जी। अब देखो गुणन के लिए क्या होता है, गुणन के लिए यहां पर मैं अलग से नोट में लिख लेना, गुणन के लिए ई इज इक्वल वन होता है और योग के लिए तत्समक अवयव जीरो होता है। बिल्कुल ऐसी ही दिमाग में रखना, रट लेना इसको, और इसी में हम क्वेश्चन को सब जो बनाएंगे उसको रखते जाएंगे, अवयव को जो भी आएगा वहां पर देखेंगे। अब आता है जी फोर, यह होता है प्रतिलोम अभिगृहीत। ई तत्समक अवयव है स्टार और ओ के लिए। रुपेश साहू जी, ई तत्समक अवयव है किसके लिए? स्टार के लिए, ओ के लिए, याद रखना। और वन जो होता है गुणन के लिए होता है और जीरो होता है प्लस के लिए। ये तत्समक अवयव है। तत्समक अवयव के बारे में जानते हो? तत्समक अवयव वह अवयव होता है जिसको कहीं पर आप अप्लाई कर सकते हो, कहीं से भी हटा सकते हो, उसका कोई इफेक्ट नहीं आता। ठीक है, मैंने कहा ई तत्समक अवयव है स्टार के लिए और बाइनरी ऑपरेशन ओ के लिए। वन के लिए सॉरी इंटू के लिए तत्समक अवयव लेते हैं वन और प्लस के लिए तत्समक अवयव लेते हैं जीरो, याद रखना। चलिए जी फोर की बात करें। अब जी फोर में देखो ये है ना, हम इसको कहेंगे इनवर्स एग्जाम, इनवर्स प्रॉपर्टी है ना, प्रतिलोम अभिगृहित, प्रतिलोम गुणधर्म। आप क्या करना चाहते हैं आप देख लीजिएगा। इसके लिए भी क्या होगा देखिएगा, ए के प्रत्येक अवयव यानी जी के प्रत्येक अवयव के लिए, प्रत्येक ए बिलोंग्स टू जी के लिए एक प्रतिलोम अवयव अब देखो यहां पर ऑपरेशन के बारे में जानकारी नहीं है, हम केवल ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन कह रहे हैं, तो हम इसके लिए एडेस ले लेते हैं। एडेस प्रतिलोम अवयव एडेस बिलोंग्स टू जी का अस्तित्व इस प्रकार है। कैसा है? का अस्तित्व इस प्रकार है। कैसा है भाई? A binary operation O A dash is equal A dash binary operation O is equal कितना? ई। जब हम प्रतिलोम अवयव को अप्लाई करेंगे तो हमको क्या मिलेगा? तत्समक अवयव मिलेगा, याद रखना। अब यहां पर ये देखना, प्लस के लिए, इसमें सब में नहीं करना है, इसको बता रहा हूं जानकारी, नोट के याद रखिए। प्लस के लिए ए के संगत प्रतिलोम अवयव माइनस ए होता है, ये जानते हैं आप। अब इनमें लगाएंगे, मान लो प्लस है, यहां पर माइनस ए लिया तो जीरो आएगा कि नहीं आएगा? अब प्लस के लिए तत्समक अवयव जीरो जानते हो, बिल्कुल जानते हो। <coughs> इनटू के लिए ए के संगत प्रतिलोम अवयव क्या होता है प्यारे बच्चों? ए इनवर्स, इसको पढ़ते हैं। और आपको पता है इनटू में A A inverse is equal क्या होता है? वन, और वन इंटू के लिए तत्समक है। इसका मतलब यदि हम प्रतिलोम अवयव को यहां पर अप्लाई करें तो हमको बाइनरी ऑपरेशन लगाने के बाद, बाद द्विचर संक्रिया लगाने के बाद हमको क्या मिलेगा? तत्समक अवयव मिलेगा, ई मिलेगा। तो बच्चों आपने देखा जीवन, एक बार रिपीट कर देता हूं। समूह की बात किया, ग्रुप थ्योरी में हम ग्रुप की परिभाषा देख रहे हैं प्यारे बच्चों। हम जानते हैं द्विचर संक्रिया आपको बताए हैं, ये सब द्विचर संक्रिया है, दो चरों के बीच लगने वाला संक्रिया, बाइनरी ऑपरेशन कहते हैं इसको, ठीक है। अब इनमें से देखिए, हमने कहा कि जी एक अरिक्त समुच्चय है, जी के अंदर कोई ना कोई अवयव है जिस पर बाइनरी ऑपरेशन द्विचर संक्रिया, यहां पर मैंने ओ से उच्चारण किया, आप भी कर सकते हो क्योंकि वहां पर तो हमको लिख के आना, उच्चारण करने जाना नहीं है। समझ में आ रहा है? बाइनरी ऑपरेशन पढ़ोगे बहुत लंबा होता है, इसलिए ओ ही पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है प्यारे बच्चों। और ये परिभाषित है, तब हम कहेंगे कि जी ओ एक समूह कहलाएगा, एक ग्रुप कहलाएगा। कब? यदि जी निम्न एग्जाम को, निम्न अभिगृहित को, निम्न गुणधर्म को पालन करेगा, सेटिस्फाइड करेगा, संतुष्ट करेगा। आपके पास पहला गुणधर्म क्या है? जीवन। यह होता है क्लोजर एग्जाम, संवरक अभिगृहित, क्लोजर प्रॉपर्टी, संवरक गुणधर्म, ये हम जानते हैं। तो क्लोज कैसे होता है, क्लोजर कैसे होता है, संवरक कैसे होता है? हमने जी के अंदर दो अवयव लिया प्यारे बच्चों, कोई भी अवयव जी जो दिया है उसके अंदर से अवयव दो निकाल लो, दोनों के बीच ऑपरेशन लगाओ, और ऑपरेशन लगाने के बाद यदि आपको जी का ही अवयव मिला, जी के अंदर जो अवयव है वही अवयव मिला, तो कहेंगे कि यह क्लोजर है, संवरक है, क्लोज्ड है। समझ में आ गया होगा। ए और बी दो अवयव लिया जी के अंदर से, दोनों में ऑपरेशन लगाया, बाइनरी ऑपरेशन, द्विचर संक्रिया लगाया, लगाने के बाद मुझे क्या मिला? जी के अंदर का ही अवयव मिला। मैंने कहा ये क्लोज्ड है, संवरक है, इसी को हम कहते हैं संवरक अभिगृहित कहते हैं प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। अब आता है जी टू की बात, साहचर्य अभिगृहित एसोसिएटिव एग्जाम, साहचर्य गुणधर्म एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ये तो आप पढ़ते हुए आ ही रहे हो। ये देखिएगा, आपको मालूम है बच्चों, हमने जी के अंदर तीन अवयव लिया, ए बी और सी, और तीनों में ऑपरेशन लगाया। देखिएगा, हमने केवल ब्रैकेट को चेंज किया, कोष्टक को बदल दिया, और कोष्टक को बदलना ही साहचर्य होता है, याद रखना। दोनों बराबर आया, यदि है ना इस तरीके से दोनों इक्वल आया, कोष्टक को बदल दिया तो भी इक्वल आया, तो हम कहेंगे कि यह एसोसिएटिव है, साहचर्य है। अब तीसरा जी थ्री की बात करेंगे, इसको कहते हैं तत्समक अभिगृहित आइडेंटिटी एग्जाम, तत्समक गुणधर्म आइडेंटिटी प्रॉपर्टी, जो कहना चाहें आप कहिए। इसके लिए हमेशा लेना जी के अंदर प्रत्येक अवयव की बात है, प्रत्येक ए बिलोंग्स टू जी के लिए एक तत्समक अवयव जी के अंदर ही रहेगा, ये भी जी के अंदर ही रहेगा, जी के बाहर नहीं रहेगा, याद रखना। एक तत्समक अवयव ई बिलोंग्स टू जी का अस्तित्व इस प्रकार है। कैसा है? आपने लगाया ई, ऑपरेशन लगाया, आपको वापस वही अवयव मिल गया, ए मिल गया। चाहे लेफ्ट से लगाएं चाहे राइट से लगाएं, आपको ए मिला। हम कहेंगे यहां पर ई जो है इस ओ के लिए ऑपरेशन, बाइनरी ऑपरेशन ओ के लिए तत्समक अवयव है। हम जानते हैं बच्चों गुणन के लिए तत्समक होता है ई इज इक्वल वन, योग के लिए प्लस के लिए तत्समक होता है जीरो, याद रखिएगा। चौथा प्रॉपर्टी प्रतिलोम अभिगृहित, प्रत्येक ए बिलोंग्स टू जी के लिए, ये देखिए जी के अंदर प्रत्येक अवयव की बात कह रहे हैं, ये प्रत्येक ए बिलोंग्स टू जी के लिए एक प्रतिलोम अवयव, एक inverse element A dash belongs to G का अस्तित्व, अस्तित्व इस प्रकार है, ठीक है, there exist such that A O A dash, मतलब यहां पर ओ क्या है, operation, binary operation, A dash O A, आपने ऑपरेशन लगाया, प्रतिलोम अवयव के साथ ऑपरेशन लगाया, आपको वापस क्या मिल गया, तत्समक अवयव। यदि ऐसा मिला तो कहेंगे कि यहां पर जो ए डैश आपने लगाया है वही प्रतिलोम अवयव है, और इसी को हम प्रतिलोम अभिगृहित कहेंगे, इनवर्स एग्जाम के नाम से जानेंगे बच्चों। यहां पर देखिएगा प्लस के लिए ए के संगत प्रतिलोम अवयव प्लस के लिए होता है माइनस ए। अब देखो चेक कर सकते हो, ओ के जगह प्लस लगाओ या इंटू लगाओ, आपको मालूम है बाइनरी ऑपरेशन है, द्विचर संक्रिया है, तो ए प्लस और ये माइनस ए जीरो आया, तो भाई आपको तो मालूम है ना जीरो किसके लिए तत्समक होता है, प्लस के लिए। आया कि नहीं आया, मतलब आपको तत्समक अवयव मिला, इसका मतलब ये माइनस ए इसका क्या है, प्रतिलोम अवयव है। यहां पर इंटू के लिए आप लिए, लिए ए के संगत प्रतिलोम अवयव ए इनवर्स, इन दोनों के बीच ऑपरेशन लगाया, यहां पर मैंने इंटू रखा तो दोनों को मिलाया तो वन मिला। इसका मतलब आप जानते हो गुणन के लिए प्रति-, तत्समक क्या होता है, गुणन के लिए आइडेंटिटी क्या होता है, वन होता है, जानते हो ना। तो यही तो है बच्चों, आइडेंटिटी मिलना चाहिए, प्रति-, तत्समक मिलना चाहिए, तभी हम कहेंगे कि यह प्रतिलोम अभिगृहित <clears throat> इनवर्स एग्जाम को सेटिस्फाइड करेगा। ठीक है, चलिए तो ये तो हुआ समूह की बात। अब इसी में हम आबेली समूह की बात करेंगे। चलिए आबेली समूह क्या कहता है देखिएगा। आबेलियन ग्रुप, आबेली समूह, आबेलियन, एबिलियन ग्रुप। बच्चों यदि यहां पर देखेंगे फिर वही परिभाषा, मान लो जी एक क्या है, अरिक्त समुच्चय है, जिस पर ये देखो संक्रिया, इसको मैं बाइनरी ऑपरेशन है, द्विचर संक्रिया आप पढ़ो, मैं पढ़ता हूं ओ, मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैं ओ पढ़ता हूं बच्चों, आप जो पढ़ना है पढ़िए। जिस पर ओ द्विचर संक्रिया परिभाषित है तब बीजी संरचना जीओ आबेली समूह कहलाता है। यदि जी समूह अभिगृहीत, ये देखिएगा G one, G two, G three, अब G one, G two, G three का नामकरण कर दिए हो आप। जी वन मतलब क्या हो गया संवरक, जी टू मतलब हो गया साहचर्य, जी थ्री मतलब हो गया तत्समक, जी फोर मतलब हो गया प्रतिलोम, ये सब चलेगा, पूरा आगे तक चलेगा। G one, G two, G three, G four के अतिरिक्त निम्न प्रतिबंध को, निम्न अभिगृहित को संतुष्ट करता है। चलो मैं फिर से पढ़ रहा हूं इसको, इसके बाद अभिगृहित लिख देंगे हम। देखिए क्या बोला गया कि मान लो जी एक रिक्त समुच्चय उसमें भी लिए थे, यहां पर भी वही लेंगे, जिस पर ओ यानी द्विचर संक्रिया परिभाषित है, तब जियो आबेली समूह कहलाएगा, आबेलियन, एबेलियन ग्रुप कहलाएगा बच्चों। यदि जी समूह अभिगृहित, समूह अभिगृहित आपने देखा, समूह बस कहेंगे ना, तो G one, G two, G three, G four, इसके अलावा निम्न अभिगृहित को संतुष्ट करे तो निम्न में कौन आ रहा है भैया? जी फाइव आ रहा है। जी फाइव कौन है भाई? क्रम विनिमय नियम है, देखिएगा क्रम विनिमय अभिगृहित, विनिमय, क्रम विनिमय अभिगृहित। बच्चों बस इतना ही याद रखना है, फिर सब बन जाना है, याद रखें अभिगृहित। अब इसके लिए फिर वही लेंगे भाई, आपको पता है ना, प्लेस को चेंज करना, इंटरचेंज करना क्या होता है? क्रम को बदलना, आर्डर को चेंज करना क्रम विनिमय होता है बच्चों। तो मान लो हमने जी के अंदर दो अवयव लिया, ए बी बिलोंग्स टू कितना है, जी है। ये देखो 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 देखो, अब क्या किया भाई, A O B, A binary operation B या ए ओ बी, जो पढ़ना है पढ़ो, बोल रहा हूं ना बार बार। ये हो गया बी ओ ए, ये हो गया for every A B belongs to कितना जी। यदि ऐसा है तो ये क्रमविनिमय हुआ, और यदि क्रमविनिमय नियम का पालन किया यानी G one, G two, G three, G four और जी फाइव का, जी फाइव को सेटिस्फाइड किया तो हम कहेंगे यह आबेली ग्रुप है, आबेलियन समूह है। ठीक है, तो रुपेश साहू जी मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। कुछ कुछ छोटा छोटा डेफिनेशन है उसके बारे में मैं जानकारी दे देता हूं, है ना। एक होता है बच्चों, पहला है समूहाभ, इसके बाद क्वेश्चन करेंगे ना, थोड़ा सा डेफिनेशन लिख दें। समूहाभ या इसी को बोलते हैं द्विचर बीजगणित। समूहाभ या द्विचर बीजगणित, ठीक है, तो वही लिखना है। अब यहां पर एक मान लो, वही सब लिख लेना सेम, मान लो ये सब में रहेगा। मान लो जी क्या है, अरिक्त समुच्चय है। जी क्या है, अरिक्त समुच्चय है। ओ द्विचर संक्रिया है, ओके, ये सब में रहेगा। तब जीओ समूहाभ कहलाएगा, समूहाभ कहलाता है। कब कहलाता है? यदि केवल जीवन, जीवन को संतुष्ट करता है, बस ये इतना। भाई अब आपको पता चल गया, रुपेश साहू जी आपको पता चल गया कि जीवन कौन है, है ना, किसी व्यक्ति का नाम नहीं है जीवन भाई, है ना। जीवन कौन है? जीवन संवरक गुणधर्म है बच्चों, जीवन संवरक गुणधर्म है, याद रखिएगा, ठीक है। तो जीवन मतलब समझिए A O B belongs to G, यानी दो अवयव लिए, दोनों का गुणनफल या प्लस किए हमको वही अवयव मिले, ठीक है। हाँ आर्यन मीना जी नमस्कार। चलिए तो देखिए जीवन का, जीवन को संतुष्ट करे। आर्यन मीना जी ये BSc FIRST YEAR का क्लास है ना, ठीक है बेटा। ये देखिए समूहाभ या द्विचर बीजगणित की बात कर रहे हैं हम लोग। अब चलो दूसरा डेफिनेशन मैं लेता हूं। दूसरा कहते हैं सामी समूह, सेमी ग्रुप। सामी समूह इसको बोलते हैं सेमी ग्रुप। इसका डेफिनेशन क्या होगा? सब वही लिखोगे, फिर से क्या लिखोगे सब में वही। मान लो जी अरिक्त समुच्चय है, जिस पर ओ, बढ़िया से लिख दीजिएगा, बार बार वही आ रहा है, देखो ओ द्विचर संक्रिया है, तब जी ओ क्या कहलाता है? सामी समूह, सेमी ग्रुप कहलाता है, सामी समूह कहलाता है। कब? जब जी वन और जी टू का पालन करे। यदि जी ओ क्या करता है भाई, जी वन व जी टू को सेटिस्फाइड करता है। अब जी वन जी टू कौन है आपको पता चल गया, जी वन जी टू कौन है पता चल गया। मैं बोला ना शुरुआत का पांच याद रख लीजिए, फिर सब बनना है, कहीं कोई छूटने वाला नहीं है प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। ये सामी समूह हो गया। अब एक समूह या मोनोआयड, तीसरा डेफिनेशन याद रखिए, इसके बाद जस्ट क्वेश्चन करेंगे। एक समूही या इसको हम कहते हैं मोनोआयड, मोनोआयड, ये देखिएगा एक समूही मोनोआयड। मान लो सेम सेम वैसी है, मान लो जी एक अरिक्त समुच्चय है, सब में तो लिखना पड़ेगा आपको, समुच्चय है जिस पर जी सॉरी द्विचर संक्रिया ओ परिभाषित है। यह परिभाषा दिया है प्यारे बच्चों, बिल्कुल शुरुआत से आप ये पूरा ग्रुप थ्योरी में स्टार्टिंग से इसको याद रखिए, क्योंकि आगे सब काम आना है, याद रखना, तभी हम थ्योरम को आगे बना पाएंगे। एक एक पॉइंट को याद रखिए प्यारे बच्चों, क्वेश्चन को याद नहीं करना है, एक डेफिनेशन याद रखिए, पूरा क्वेश्चन अभी बता दूंगा, बत-, बताएंगे, पूरा बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, टेंशन नहीं लेना कि थ्योरी है, ऐसा नहीं है, थ्योरी जरूर है लेकिन क्वेश्चन डेफिनेशन से बनता है बच्चों। चलो, जिस पर ओ द्विचर संक्रिया परिभाषित है तब जियो क्या कहलाता है? एक समूही या मोनोआयड कहलाता है, एक समूही कहलाता है। अब इसमें क्या बोला एक समूही के लिए? यदि जीओ, यदि जीओ जी वन को, जी टू को और जी थ्री को, G one G two G three है ना, G one G two G three है बच्चों, जी टू नहीं है ना, है ना, जी वन भी नहीं है, जी टू भी नहीं है, है ना, यह है G one G two and G three को क्या करे? संतुष्ट करे, संतुष्ट करता है। ये देखिए आपने पहला याद किया, बाकी ऐसी याद हो गया।
मैंने कहा पहला समूहाब या द्विचर बीजगणित की बात केवल जीवन को सेटिस्फाइड करे। मैंने दूसरा बताया सामी समूह सेमी ग्रुप के बारे में, यदि जी वन और जी टू को सेटिस्फाइड करे। और तीसरा अभी देखा आपने एक समूह या मोनोआयड G one G two G three का पालन करे, सेटिस्फाइड करे, तो इस ढंग से होता है। ठीक है रुपेश साहू जी, है ना, समझ में आ गया होगा। चलो एक क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा एक और है, परिमित एवं अनंत समूह, इसको भी बता देते हैं, परिभाषा पूरा कर लो तभी बनाएंगे। परिमित एवं अनंत समूह, यदि समूह जी में अवयवों की संख्या निश्चित है, परिमित है, फिक्स है, तब जी को परिमित समूह कहते हैं। और यदि जी में अवयवों की संख्या क्या हो, अनंत हो, तब इसे अनंत समूह कहेंगे। बच्चों याद रखिएगा, तब इसे क्या कहेंगे, अनंत समूह कहेंगे। बिल्कुल क्वेश्चन में अच्छे से समझ में आएगा, हंड्रेड परसेंट, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगा बेटा। समूह की कोटि या ग्रुपांक की बात करते हैं। समूह की कोटि या इसी को हम कहते हैं ग्रुपांक, ठीक है। किसी परिमित समूह में अवयवों की संख्या, किसी परिमित समूह में अवयवों की संख्या समूह की कोटि या ग्रुपांक कहलाता है। चलिए अब ये हो गया कंप्लीट। क्वेश्चन की बात करते हैं। अच्छा, इसको हम इसे ऐसा आर्डर ऑफ जी से प्रदर्शित करते हैं, ऐसा लिख लो।
तो चलो रुपेश साहू जी एक क्वेश्चन तो देख लिया जाए भाई, तभी है ना अच्छा लगेगा। पहले ही क्वेश्चन देख लेते हैं <clears throat> क्या दिया है। दर्शाइए कि टाइम है ना, हाँ ठीक है, सभी पूर्णांकों धनात्मक या ऋणात्मक शून्य सहित, ये आपको क्वेश्चन दिया है ना, धनात्मक ऋणात्मक शून्य सहित। अभी क्वेश्चन देखेंगे, हंड्रेड परसेंट समझ में आना है। का समुच्चय आई क्या दिया है, अर्थात यहां पर क्वेश्चन दिया है बच्चों, योग द्विचर संक्रिया, योग दिया, देखिए द्विचर संक्रिया, योग द्विचर संक्रिया के सापेक्ष एक अनंत आबेली, चलो क्वेश्चन मैंने लिख लिया, समूह है। हाँ देखिए पढ़िए बच्चों, क्या बोला गया, दर्शाइए कि सभी पूर्णांक, तो सभी पूर्णांक में धनात्मक ऋणात्मक, यानी समझिए कि इसमें परिमित अवयव नहीं है, अनंत अवयव है। इसका मतलब यहीं से पता चल रहा है कि यदि ये आबेली समूह होगा, चूंकि अवयव अनंत है इसलिए हम इसको अनंत आबेली समूह कहेंगे। अब आबेली शब्द आया है, एबिलियन ग्रुप की बात है, आबेली शब्द आपको मिला है प्यारे बच्चों, ये देखिएगा आबेली समूह की बात किया है, मतलब आपको जी वन निकालना है, जी टू निकालना है, जी थ्री निकालना है, जी फोर और जी फाइव। यदि पांचों का पांचों सेटिस्फाइड हुआ, चूंकि इनमें अवयवों की संख्या अनंत है इसलिए हम अनंत आबेली समूह कहेंगे। चलो सबसे पहला, जब भी क्वेश्चन की शुरुआत को देखो कैसे बनाना है रुपेश साहू जी, मैं बता रहा हूं। देखो सबसे पहले आप समुच्चय बताइए, तो आपको क्या दिया, देखो आई दिया है, आई क्या है, पूर्णांकों का समुच्चय है, यही दिया है ना। अर्थात आप आई को जैसा दिया है वैसा राइट कर लेना, minus three minus two minus one zero one two three dash dash and so on, ठीक। जिस पर योग द्विचर संक्रिया परिभाषित है, जिस पर योग द्विचर संक्रिया परिभाषित परिभाषित है, तब हमें दर्शाना है कि आई प्लस, ये देखो आई प्लस एक क्या है, अनंत आबेली समूह है बच्चों, जिसके लिए निम्न अभिगृहीतों को संतुष्ट करते हैं, सेटिस्फाइड करते हैं। चलो पहला, पहला कौन है भाई? जीवन। पांचों को करना है ना संवरक, कुछ नहीं है बच्चों, बस जो डेफिनेशन है उसी को लिखना है। अब ऐसा है, हम इनमें से वन टू नंबर ना देके ए ले लेते हैं। भाई ए देंगे तो माइनस ए प्लस ए जो भी है सब है कि नहीं है, ए कुछ भी हो सकता है इसमें से। तो मैंने क्या लिया, मान लो दो अवयव लिया ए और दूसरा क्या लिया बी, बिलोंग्स टू कितना है आई, जी नहीं देखेंगे यहां पर आई है ना, आई, आई लेंगे आई। अब देखो दोनों का योग करो भाई तो आपको मिलेगा आई, मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। आप एग्जाम्पल दे सकते हो। और मैंने लिया दो धन तीन बराबर कितना आ गया पांच, बिलोंग करेगा आई को। और भी एग्जाम्पल ले लीजिए, माइनस टू माइनस थ्री ले लीजिए, माइनस फाइव आया, बिलोंग करेगा आई को। अतः हम कहेंगे कि जीवन क्या है, संवरक है, संवरक है। कोई भी अवयव ले लो बच्चों, हम जनरल अवयव, जनरल एलिमेंट लेकर चल रहे हैं, समझ में आ रहा है सबके लिए। ए और बी ले लिया भाई, और ए और बी आई के अंदर कुछ भी हो सकता है, आई के अंदर तो अनंत अवयव है। आइए अब जी टू की बात करें, कौन है जी टू भाई? साहचर्य है, अभिगृहित एग्जाम। इसके लिए तीन अवयव ले लो। चलो मान लो ए बी सी बिलोंग क्या रहेगा, आई है, तब क्या करोगे रुपेश साहू जी देखिएगा, A plus B plus C, कोष्टक बदल दो, For every A B C belongs to I. अब ये एक्चुअल में है कि नहीं है चेक तो करना पड़ेगा। चलो हम लोग ले लेते हैं one plus two plus three, तो इधर मैंने लिया one plus two plus three. अब चेक कर लो भाई, एल एच एस ले लो। चलो तो मैंने लिया L H S one plus two plus three और मुझे मिला one plus five, that is कितना हो गया सिक्स। ठीक है रुपेश साहू, ये देखो दूसरा आर एच एस की बात करें, आर एच एस की बात करें one plus two plus three, कोई भी अवयव ले लो, तीन अवयव, थ्री प्लस थ्री बराबर थ्री, दोनों बराबर आया कि नहीं आया? एल एच एस बराबर आर एच एस आया कि नहीं आया? बिल्कुल आया। अतः हम कहेंगे साहचर्य है। क्या है ये? साहचर्य नियम का पालन करता है, एसोसिएटिव एग्जाम को सेटिस्फाइड करता है प्यारे बच्चों। अब जी थ्री में आओ, जी थ्री ये होता है तत्समक अभिगृहित आइडेंटिटी एग्जाम। चलो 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 चलो, क्या लिए थे भाई? प्रत्येक ए बिलोंग्स टू आई, यहां पर जी ना लेकर आई, ध्यान देना आपने जब परिभाषा लिखा तो जी लिखा है, यहां पर आई आएगा, आई समुच्चय दिया ना, आई ए बिलोंग, प्रत्येक ए बिलोंग्स टू आई के लिए एक तत्समक अवयव, एक तत्समक अवयव, देखो जी आई के अंदर कौन है तत्समक अवयव, प्लस के लिए जीरो प्रेजेंट है। ये देखिए बच्चों, ये देखो जीरो है कि नहीं है भाई? बिल्कुल है, हम ले सकते हैं। एक तत्समक अवयव जीरो बिलोंग टू आई का अस्तित्व इस प्रकार है, कैसा है? केवल देखो परिभाषा याद करो, केवल इसी को बदलना है, इसी को बदलना है, बाकी अब जो शब्द है सेम रहेगा। आप अच्छे से उसको फॉर्मेट को तैयार कर लीजिएगा, उसी में रखते जाइए। जीरो बिलोंग्स टू आई का अस्तित्व इस प्रकार है कि a plus zero is equal A is equal zero plus A for every A belongs to कितना आई और जीरो बिलोंग्स टू आई। इनमें से कोई भी अवयव लो, one plus zero is equal one आएगा कि नहीं आएगा? जीरो प्लस वन कुछ भी ले लो वन ही आएगा। ए सॉरी, यहां पर क्या किया जीरो, हाँ ठीक है, आपने लिया वन, वन प्लस जीरो तो जीरो, जीरो यहां पर क्या है योज्य तत्समक कहलाता है बच्चों। ये जी थ्री भी हो गया। अब चलो जी फोर में आओ, इसको कहते हैं प्रतिलोम, प्रतिलोम अभिगृहित। चलो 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 क्या करेंगे, प्रत्येक ए बिलोंग्स टू, सेम लिखना है, से ए बिलोंग्स टू आई के लिए एक प्रतिलोम अवयव, एक प्रतिलोम अवयव माइनस ए बिलोंग्स टू आई का अस्तित्व इस प्रकार है। कैसा है भाई? A plus minus A is equal zero होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। देखो आपके पास टू है तो माइनस टू भी है, बिल्कुल है। देख लो आप समुच्चय में देखो बच्चों, आपके पास टू है तो इधर माइनस टू है तो माइनस टू है, थ्री है तो माइनस थ्री है, वन है तो माइनस वन है, मतलब है पालन कर रहा है, सेटिस्फाइड कर रहा है। तो इस प्रकार ए के संगत प्रतिलोम माइनस ए है। समझ में आ गया, ये भी सेटिस्फाइड हो गया। अब चलो जी फाइव में आओ, जी फाइव तो होना है भाई, क्रम विनिमय की बात है। मान लो केवल शो करना है आपको, दर्शाना है। ए बी बिलोंग्स टू कितना है प्यारे बच्चों, आई है, तब A plus B is equal B plus A for every A B belongs to कितना, आई। इसका मतलब मैंने वन टू लिया, इधर क्या कर दिया, टू प्लस वन कर दिया, एल एच एस लिया one plus two is equal three, R H S लिया, एग्जाम्पल जी बिल्कुल आर एच एस क्रम विनिमेयी है। चूंकि जी में अवयवों की संख्या, सॉरी जी बोल रहा हूं, आई में, जी तो नहीं लिख दिया कहीं पर, हाँ ठीक है, जी नहीं लिखना, आई लिखना ना। चूंकि आई में अवयवों की संख्या अनंत है प्यारे बच्चों, तथा G one, G two, G three, G four, G five संतुष्ट होता है, इस प्रकार आई और प्लस एक अनंत आबेली समूह है। तो प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है रुपेश साहू जी, आप ना एक बार प्रैक्टिस करना बेटा, आज पहला दिन है, अभी तो इसका क्वेश्चन और करना है, अभी तो बहुत बड़ा चैप्टर है ग्रुप थ्योरी जो है, आपको अच्छे से समझाना है हमें, थ्योरम भी करना है, क्वेश्चन भी करना है। तो आज आप क्या कीजिए, परिभाषा को तैयार कर लीजिएगा ताकि बहुत अच्छा से समझ में आए। मुझे उम्मीद है बच्चों आज का क्लास आपको मजा आया होगा, ठीक है, बस इसी तरीके से बने रहें। और जो बच्चे नए हैं, आप हमारा जो VIJAY SIR CLASSES channel है उसका मोनो को क्लिक कीजिए, आपको प्लेलिस्ट मिलेगा। प्लेलिस्ट में जाएंगे, बीएससी का आपको पूरा वीडियो लेक्चर मिलेगा बच्चों, उसमें लिखा हुआ है BSc FIRST YEAR, ठीक है, BSc FIRST YEAR का पूरा लेक्चर मिलेगा। अभी तो पूरा, अभी तो 50% नहीं हुआ है, हम तो लेट स्टार्ट किए हैं। ऐसे भी इस बार ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा, आज नहीं तो कल पढ़ना पड़ेगा, इसलिए अभी से पढ़ के रखिए ताकि आने वाले समय में कॉम्पिटिटिव एग्जाम दो तो आपको दिक्कत ना हो। हम अभी जस्ट आप लोगों का ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है, उसको एग्जाम होगा, उसके बाद बीएससी सेकंड ईयर भी शुरू करेंगे प्यारे बच्चों, बीएससी सेकंड ईयर भी और बीएससी फाइनल भी शुरुआत करेंगे। हमारा बी का भी शुरुआत हो चुका है, इलेवन ट्वेल्थ तो चल ही रही है, चल ही रहा है, जे डबल ई भी चल रहा है, ठीक है। तो बस इसी तरीके से हमारे साथ बने रहे, प्रैक्टिस करते रहे प्यारे बच्चों, ठीक है। आज का क्लास यहीं तक रहेगा। यदि हमारा क्लास अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को जरूर बताइएगा, ठीक है। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों, नमस्कार।